येस इलाउं क्लास कल की वीडियो में पने बच्छों 1.5 एक्सरसाइज के क्विश्चन नॉबर 1st पढ़ा था क्विश्चन नॉबर 2nd 2nd question एं यूज़ेर दे रखा है A B C D E F G H कॉंप्लेमेंटरी फाइंड दरना पूरक समुझे हिंदी में इंग्री्लिस में इंग्लेमेंटरी सेट्ट हां ना एंग्लेमेंटरी सेट्ट करना करना था मैंने ये तो भू ले ईक्वर्ड हो था как यू इसके भी उपते हैं से उसको इमें से minus you are a b c d e f g h a b c so when you are unified d e f g h complement means plus five we say that d e f g second part we say that d e f g b less means you may say b you say that a b c d e f g h b e f g so u may say b u ke wo element lene hai jose b meaning here so e b g h third e c e g third e c e g third e c e g third e c b e f g h minus a c e g so value i give the pass b d f h d set a fourth f g h a d dash u minus d so a b c d a d f g h a d f g h e value i g b c d इस तरी के 7 complementary set find करेंगे यह तो अपने था question number सेक्ड बच्छों थार्ड क्यूशन भी सें यह कहीं कॉंप्रिमेंट्री ही find करना पर्स सेंड विल्डर फॉर्म दे रहे हैं सेंड विल्डर फॉर्म को सबसे पहले आपको प्रोस्टर पॉंग मींज एक स्टैर से find करना होगा फिर कॉंप्लेमेंट्र सेंड यही प्रोसेजर कुछ भी चेंज नहीं है तो एक बार आप खुद प्रैक्टिस करोगे थार्ड क्यूशन की कि फॉर्ट क्यूशन तो इस बार घटा दिया आपने डाइग्राम मनाना तो यह तो अपने घटा दिया फॉर्ट क्यूशन हो देखो फॉर्ट क्यूशन बहुत इंपोर्टेट है जो कि मैंने पहले समझे दिया आपको 1,2,3,4,5,6,7,8,9 A सेट गीवन है 2468 B सेट गीवन है 2357 एक पाइट में करवा रहा हूं एक पाइट आप करोगे को करो बिलाक देखो बिलाक पाइट है 2.2,3,4,1,3,4,2,3,4,4, danos,3,4,5,2,4,4,5,1,3,4,5,6,4,3,4,5,1,3,4,1,4,4,4,4,5,1,4,5,1,4,3,4,4,5,1,4,5,1,4,2,3,4,5,2,6,2,4,1,3,4,5,5,1,4,4,2,4,1,4,2,1,4,1,2,4,3,4,2,4,5,1,4,1,4,3,4,4,1,4,1,4,5, सब्सक्राइब करना है ए यूनियन बी का सबसे फर्स्ट ए यूनियन भी फाइन करना है यूनियन में टोटल एलिमेंट लेते हैं तो ए यूनियन भी हो गया ए यूनियन ली का देस फाइन करना है यूनियन भी का देस का देस फाइन करना यूनियन भी होगा माइनस 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 तो रिमानिंग एलिमेंट है 1,9 यह तो पेटा A यूजिन B का बोल्टेस हुआ अब राइट इन साइड है A-DES, इंट्रसेक्षिन, B-DES इंट्रसेक्षिन किसका लेना है A-DES और B-DES का तो पहले A-DES फाइंड करेंगे A-DES इक्वल तो U-8 U have 1,2,3,4,5,6,7,8,9 माइनस 2,4,6,8 तो A-DES होगे आपने 1,3,5,7,9 अब B-DES फाइंड करेंगे B-DES इक्वल तो होता U-B मैंने पहले बता रहे हैं जिसके वी उपर DES लगा हुआ है उसको U में से माइनस करके सोज करते हैं तो U सेट है 1,2,3,4,5,6,7,8,9 माइनस 2,3,5,7 1,2,4,6,8,9 यह है B-DES अब A-DES इंटरसेक्शन B-DES A-DES है 1,3,5,7,9 इंटरसेक्शन है B-DES 1,2,4,6,8,9 इंटरसेक्शन मींस कॉमन तो 1,2,4,6,8,9 तो और कोई साब भी इंटरसेक्शन में बेटा वेटाएकरां इस बार है अटा दिया इसे तो टॉपिक में ने पूरा कंप्लेट दरवा दिया था एक बार आख कर लेना पड़ सहलबस से साब भाड़ा दिया तेके U है ट्राइंगल का सेट U को उनिवर्सल सेट लेना क्कोन सा सभी ट्राइंगल का सेट है उन ट्राइंगल का सेट है जिसमें एक येक सिक्स्टि डिगरी नहीं है तो जब 60 degree के angle नहीं है तो अपन यहां पर A dash find करेंगे तो सभी triangle के set में से 60 degree के angle वाले set को 60 degree के angle नहीं वाले set को minus कर देंगे तो अपने पास कौन से set बचेंगे 60 degree के angle और 60 degree के angle को अपन क्या बोलते है Equilateral triangle हिंदी में संबाहू तरी पूच अब देखें बचो यह results तो आपको इस डायरेक याद रखना है मैं सिधा लिखना हूँ फर्स्ट पार्ट A union A dash U होता है यह काम हाँ है अपनी आप डायरेक याद रखोगे यह results है तो सेटिंड फाइडेस इंट्रसेक्शन A equal to A उन था यह तो कुछ भी काम नहीं आएगा फिर भी अपने थार्ड एंट्रसेक्शन A dash equal to 5 पॉर्थ यूडेस इंट्रसेक्शन A equal to 5 तो यह results अपने को थोड़े से ध्यान रखने होंगे तो इसी के साथ 1.5 exercise complete होगी अब बच्चों अपन पढ़ेंगे 1.6 exercise एक लाच्ट रह रहेंगे तो सारे questions कर ली हो जाएंगे तो इसका एक फॉर लिख जाता हो में and A union B equal to formula होता है and A plus 1.6 के लिए बता रहा हो है and B minus and A intersection B and क्या होता है cardinal number cardinal number का मतव होता है number of elements and set में समुच्चे में अव्योग की संख्या, वोई cardinal number का इस formula पर बेस अपने 1.6 exercise के question है, एक formula और यहां पर बता लेता हूँ, जो मिश्रेन इसमें एक जगह पर काम आएगा, and A plus and B plus and C minus and A intersection B, B intersection C, C intersection A, plus and A intersection B intersection C, यह formula आपने एक काम है, तो आगे पर पर डिस्केशन होता है, जो आपने वोई cardinal यहां पर बाटू की स्क्वाट का में की सरय है, जो की आपने एक जड़की सब्सक्राइएब आपने जो आपने वे एक पर बता दो पर रिस्के आपने एक जग़धायःदम,